मेरी पाठशाला में आपका स्वागत है। हेलो बच्चों, कैसे हैं आप लोग? आई होप आप लोग बहुत अच्छे होंगे। तो बच्चों, आज हम पूर्व अनुभव सुनो और बताओ, हम इस विषय में जानकारी प्राप्त करेंगे। देखो बच्चों, ये लड़का है। ये लड़का क्या बोल रहा है? वर्ष भर हम तुम्हारे साथ रहेंगे। ये लड़का है, ये लड़का क्या बोल रहा है? इस लड़के का नाम है कबीर। कबीर बोल रहा है कि वर्ष भर हम तुम्हारे साथ रहेंगे। इसका मतलब है हमें एक साल तक हम साथ में रहने वाले हैं, साथ में मिलकर पढ़ाई करने वाले हैं। ये लड़की है, ये मीरा है इस लड़की का नाम। इस लड़की का नाम क्या है? मीरा। मीरा बोल रही है हम तुमसे बातचीत करेंगे। मीरा बोल रही है कि हम तुमसे बातचीत करेंगे। ये बोल रहा है कबीर कि हम लोग वर्ष भर तुम्हारे साथ रहेंगे और मीरा बोल रही है कि हम तुमसे बातचीत करेंगे। ये दोनों भाई बहन हैं। ये देखिए, ये कबीर और मीरा की माताजी हैं, मतलब मम्मी। बहुत लोग मम्मी को आई भी बोलते हैं, कोई माँ बोलता है, कोई माई बोलता है, कोई अम्मा बोलता है, है ना। लेकिन सबका मतलब माँ ही होता है। माँ को अलग-अलग नाम से पुकारते हैं। तो ये कबीर और मीरा की ये मम्मी है, माताजी हैं, और ये पिताजी हैं, पापा हैं। कबीर और मीरा ये दो बच्चे हैं, उनके ये पापा हैं, ये मम्मी है। तो इस पाठ में हम ये जो पापा हैं ये इनके साइड के पूरे परिवार के लोग हैं, पापा के परिवार के ये सारे लोग हैं। और इस साइड में मम्मी के परिवार के सभी लोग हैं। तो सबसे पहले हम मीरा और कबीर के पापा के साइड में कौन-कौन है उनके परिवार में, इसके बारे में हम जानकारी प्राप्त करते हैं। तो सबसे पहले हैं दादाजी, दादी जी। तो बच्चों दादाजी किसे कहते हैं? पापा के पापा को दादाजी कहते हैं। जो पिताजी होते हैं, जो हमारे पापा होते हैं, उनके पापा को हम दादाजी कहते हैं। और पापा की जो मम्मी होती है उन्हें हम दादी जी कहते हैं। तो हम दादाजी किसे कहते हैं बच्चों? पापा के पापा को हम दादा कहते हैं। पापा के मम्मी को हम दादी कहते हैं।
ठीक है बच्चों, अब आगे देखते हैं। चाची जी, चाचा जी, पिताजी के भाई को चाचा जी कहते हैं। पिताजी के भाई को क्या कहते हैं? चाचा। बच्चों, हम अपने से बड़ों के नाम के साथ जी लगाते हैं। ये जी आदर सूचक शब्द है। ठीक है, पापा के भाई को हम क्या कहते हैं? चाचा जी। और जो चाचा जी की पत्नी होती है उन्हें हम कहते हैं चाची जी। तो बच्चों, आपको समझ में आया हम चाचा जी किसे कहते हैं? पापा के भाई को हम चाचा जी कहते हैं। आगे देखते हैं बच्चों, बुआ जी, फूफा जी। जो हमारे पापा होते हैं उनकी बहन को हम बुआ जी कहते हैं। बुआ जी किसे कहते हैं बच्चों? पापा की बहन को बुआ जी कहते हैं। और जो बुआ जी के पति होते हैं उन्हें हम फूफा जी कहते हैं। फूफा जी किसे कहते हैं? बुआ जी के पति को हम फूफा जी कहते हैं। तो बच्चों, ये पापा के साइड परिवार के लोग हैं, जैसे दादा दादी, चाचा चाची, बुआ फूफा। तो हमने पापा के परिवार के लोगों के बारे में जानकारी प्राप्त की। अब बच्चों, हम मम्मी के जो परिवार में जो लोग होते हैं उन्हें हम क्या कहते हैं ये देखेंगे। सबसे पहले आते हैं नाना जी। जो हमारी मम्मी होती है, मम्मी के पापा को हम नाना जी कहते हैं। नाना जी किसे कहते हैं बच्चों? मम्मी के पापा को हम नाना जी कहते हैं। और जो हमारी मम्मी होती है उनकी मम्मी को हम नानी जी कहते हैं, है ना? नाना जी नानी जी बच्चों को बहुत पसंद होते हैं। जब छुट्टी होती है तो बच्चे बोलते हैं, मम्मी हम नाना के यहाँ जाएं, हम नानी के यहाँ जाएं, हम दादाजी के घर में जाएं। अधिकतर क्या होता है बच्चों, दादा दादी तो हमारे साथ में ही रहते हैं, लेकिन जो नाना नानी हैं वो थोड़ी अलग रहते हैं, इसलिए बच्चे अधिकतर नाना नानी के यहाँ जाने की जिद करते हैं। और जिस परिवार में अगर दादा दादी साथ में नहीं रहते हैं तो बच्चे दादा दादी और नाना नानी दोनों के यहाँ जाने के लिए बहुत जिद करते हैं, क्योंकि सभी बच्चों को अपने नाना नानी दादा दादी बहुत पसंद होते हैं, क्योंकि ये लोग बच्चों को बहुत ज़्यादा प्यार करते हैं और रात में अच्छी अच्छी कहानियाँ सुनाते हैं। और बच्चों को तो कहानियाँ सुनना बहुत पसंद होता है, है ना बच्चों? हम्म, इसीलिए सभी बच्चों को नाना नानी और दादा दादी बहुत पसंद आते हैं।
वो बच्चों को बहुत प्यार करते हैं, चॉकलेट देते हैं, मिठाई ला के देते हैं। चलो आगे देखते हैं। मामा जी, मामी जी। मम्मी के भाई को, जो हमारी मम्मी है, उनके जो भाई होते हैं, उन्हें हम मामा कहते हैं। क्या कहते हैं बच्चों? मामा। मम्मी के भाई को मामा कहते हैं। और जो मामा है, उनकी जो पत्नी होती है, उन्हें हम मामी जी कहते हैं। मामा जी की पत्नी को हम मामी जी कहते हैं। मम्मी के भाई को हम मामा जी कहते हैं। ठीक है बच्चों, आगे देखते हैं। मौसा जी, मौसी जी। मम्मी की बहन को, जो मम्मी की बहन होती है, उन्हें हम मौसी जी कहते हैं। क्या कहते हैं बच्चों? मौसी जी। जो मौसी जी के पति होते हैं, उन्हें हम मौसा जी कहते हैं। तो बच्चों बताओ, मौसी जी, मौसी हम किसे कहते हैं? मम्मी की बहन को हम मौसी कहते हैं और मौसी जी के जो पति हैं उन्हें हम मौसा जी कहते हैं। तो बच्चों आज हमने मम्मी के परिवार के लोगों को क्या कहते हैं और पापा के परिवार के लोगों को क्या कहते हैं, इस विषय की जानकारी प्राप्त की। आगे देखो बच्चों, ये आप लोगों के लिए होमवर्क है। दो होमवर्क मैं आप लोगों को देने वाली हूँ बच्चों। यहाँ पे लिखा है मेरा नाम, फिर इतनी जगह खाली है और लिखा है। तो बच्चों आप लोग यहाँ पर अपना नाम लिखो और मुझे कमेंट करके बताओ कि आपका नाम क्या है। और एक होमवर्क है बच्चों आप लोगों के पास। ये देखो, ये चित्र है। इस चित्र में मम्मी, पापा और मीरा और कबीर, ये मीरा है, ये कबीर है, ये इनके पापा है, ये इनकी मम्मी है, ये इनकी फैमिली की फोटो है। इस फोटो में आप लोग अपने मनपसंद रंग भरोगे। इसमें कोई भी बच्चा वाटर कलर नहीं भरेगा, ठीक है? मोम कलर सब बच्चे भरेंगे। तो बच्चों आपका दो होमवर्क है। एक तो ये फैमिली जो फोटो है इसमें हम रंग भरेंगे और दूसरा यहाँ पर सब बच्चे अपना नाम लिखेंगे। तो बच्चों यहाँ पर हमारी पाठशाला समाप्त होती है। अगली पाठशाला में हम कल फिर मिलेंगे। अगर आप मेरी पाठशाला में नए हैं तो मेरी पाठशाला को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और कमेंट करें और अपने दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि मेरी पाठशाला का लाभ सभी बच्चे ले सके। ठीक है बच्चों, तो बच्चों यहाँ पर मैं अपनी पाठशाला समाप्त करती हूँ। बाय बाय बच्चों, स्वस्थ रहो, मस्त।